हेलो फ्रेंड्स, बहुत-बहुत स्वागत है, Remedies and Recipes for You में, तो आज हम बात करेंगे Acidity के बारे में, तो अब हम जानेंगे Acidity कैसे बढ़ती है, वो लोग ज़्यादा जो मिर्च मसाले खाना खाते हैं, ज़्यादा सराब पीते हैं, उन्हें Acidity की सिकाया ज़्यादा होती है अधिक समय तक तनावग रस्तर रहना, देर तक भूखे रहना, जंक फुड बहुत ज़्यादा खाना तो अब हम जान लेते हैं एसी डीटी के कुछ लक्षन सीने और छाती में जलन, इससे सीने में दर्द भी रहता है मुँ में खटा पानी आना, भूजन ठीक से नहीं पचता, इसकी वज़े से घबरहाट होती है खटे डकारे आती है, गले में जलन सी महसूस होती है और जब यह तकली बार-बार होती है तो गंभीर समस्या का रूप धारन कर लेती है ACIDT से कई बार रोगी ऐसा महसूस करता है जैसे भूजन उसके गले में आ रहा है या कई बार डकार के साथ खाना मुँ में आ जाता है रात को सोते समय इस तरह किसी कया ज्यादा होती है कई बार ACIDT भूजन नली में, सास की नली में पहुच जाता है जिससे मरीज को दमा या खासी की तकलीब भी हो सकती है तो अब हम जानेंगे ऐसीडीटी के कुछ घरेलू उपाए तुलसी के पत्तों का सेवन तुलसी के कुछ पत्ते लेकर उन्हें पानी में उबाल ले अब उस पानी को छान ले तथा उसे गुनगुना होने दे एक प्राकृतिक एंटोसीड है जो गैस को दूर रखती है एक कप पानी में आधा चम्मत दाल चीनी पावडर डाले और इसे उबाल ले इस उबले हुए पानी को एक दिन में दो से तीन बार पिए ऐसा करने से एसीडीटी की समस्य दूर होने लगेगी और तीसरा उपाय है अधरक का सेवन अधरक में अनेक पॉस्टिक गुन पाए जाते हैं अधरक में पेट की अमलता से लड़ने की शमता होती है जो एसीडीटी से रहात देते हैं प्रती दिन खाने के बाद अधरक का एक छोटा टुकड़ा मुह में रखकर चबाएं या फिर एक कब पानी में अधरक को पिसकर डालें और उबालें इस पानी को छान लें और इस पानी को पी लें इसके सेवन करने से एसीडीटी से रहात मिलती है और चौथा उपाय है लॉंग का सेवन लॉंग हमारे स्वास्ते के लिए बहुत गुनकारी है लॉंग खाने से पेट में हाइड्रोकलोरीक एसीड की मात्रा बढ़ जाती है जिससे पेट की अमलता कम होती है और एसीडीटी से रहात मिलती है प्रती दिन खाने के बाद दो से तीन लॉंग को मूह में रखकर हलका हलका चबार कर चूसे यह प्रक्रिया करने से असीडीटी से शुटकारा मिलता है और नेक्स्ट उपाय है आवला जैसे आवला खटा होता है लेकिन एसीडीटी के घरेलू उपचार के रूप में यह बहुत शानदार है फोरन राहत के लिए दो चम्मच आवला जूस या सुखा हुआ आवला पाउडर और दो चम्मच पीसी हुवी मिस्री ले ले और दोनों को पानी में मिला कर पी जाए इससे आपकी असीडीटी तुरन दूर हो जाएगी और नेक्स्ट उपाय है दही अपने रोजमर्रा के अहार में मठा और दही सामिल कर ले ताजे खीरे का रायता असीडीटी का बहतरीन उपचार है इससे असीडीटी दूर हो जाती है और नेक्स्ट उपाए है आप खुब पानी पिएं क्योंकि इससे ना सिर्फ पाचन में मदद मिलती है बलकि सरीर से टॉक्सिंस भी फ्लस आउट हो जाते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थाइंक्यू सो माच